हेलो और वेलकम बाग तो नौ टंकी जूम का जूमटास्टिक 9th Anniversary Special Show और ब्रेक के बाद हम आप उचे हैं अक्षे कुमार की सबसे spicy 9 Controversies की नौ टंकी की ओर नंबर वन पर है अक्षे और उनकी वाइफ टुइंकल का वो आक जिसने एक बड़ी कॉंट्रवर्सी का बटन दबा दिया था हुआ यू कि अक्षे कुमार एक जीन्स ब्रैंड को इंडॉस करने के लिए कर रहे थे रैंप वाउक और रैंप पर वाउक करते हुए वो पहुचे वहाँ प्रेजंट अपनी वाइफ टुइंकल के पास जिन्होंने उस जीन्स के अनबटन ब्रैंड को प्रमोट करने के लिए अक्षे की जीन्स को कर दिया अनबटन मगर ये बात किसी सोचल अक्टिविस्ट को लग गई वलगा और उसने कर दी इस आक्ट के खिलाफ रिपॉर्ट और फिर चाहे कोई कितना भी बड़ा खिलाड़ी हो एक बार वो मौरल पुलिस के हाथ चड़ जाए तो उसका बचना मुश्किल है अक्षे ट्विंकल के लिए भी बड़ी प्रॉब्लम क्रियेट हो गई जब ट्विंकल को जाना पड़ा वाकोला पुलिस्टेशन और लेनी पड़ी वहां से बेर अक्षे की लाइफ की अगली कॉंट्रवर्सी है शिरीश कुंदर के साथ जब उन्होंने शिरीश के साथ अपनी मूवी जोकर के प्रमोशन से बना ली दूरी शिरीश जिनके साथ अक्षे की बड़ी फ्रेंशिप हुआ करती थी जाने मन और तीस मारखा जैसी बड़ी बड़ी फ्लॉप्स करने के बाद भी अक्षे ने उन्हें सपॉर्ट करना नहीं छोड़ा और शिरीश की नेक्स्ट मूवी जोकर को खुद प्रड्यूस करने का ड शिरीश ने उन्हें वो भी नहीं करने दिया अक्षे चाहते थे कि फिल्म के स्पेशल इफेक्स हॉलिवुड में हो मगर शिरीश को वो बात भी पसंद नहीं आई और शिरीश की मनमानी से अक्षे कुछ इस तरह नाराज हुए कि उन्होंने शिरीश को किया अन फ्रेंट औ पाकिस्तान में करना पड़ा बड़ी मुश्किलों का सामना जब पाकिस्तान के सेंसर बॉर्ड ने इस मूवी के प्रोमोशन्स, ट्रेलर्स, सब को कर दिया बैंड। रिपॉर्टिडली वहां के सेंसर बॉर्ड का कहना था कि मूवी के नाम में यूज़ नंबर औस्पीशिस माना जाता है और इससे पॉब्लिक फीलिंग्स को चोट पहुँच सकती है। फाइनली आपस में बात करके मैटर को सॉल्फ किया गया और मूवी के नाम से ये उस्पिशिस नंबर हटा कर फाइनली फिल्म पाकिस्तान में रिलियस हुई। कॉंट्रवर्सी इसके खिलारी अक्षे की लाइफ में एक बड़ी कॉंट्रवर्सी ये रही है कि उनके कई को स्टार्स ने उन पर अपना रोल काटने का इल्जाम लगाया है। ये कॉंट्रवर्सी ने सर उठाया था मूवी गरम मसाला के टाइम जब फिल्म में अक्षे के को स्टार जॉन एब्रहेम ने अक्षे पर उनका रोल काटने का इल्जाम लगाया था। इस कॉंट्रवर्सी के बाद अक्षे और जॉन करीब हाफ डेकेड तक साथ नजर नहीं आए। इस कॉंट्रवर्सी ने बीच बचाव करके मामला सोट आउट कर दिया। इस लेटिस कॉंट्रवर्सी बड़ा रोल प्ले किया उनकी मूवी के सॉंग्स ने। अक्षे कुंट्रा की मूवी धरकन के सॉंग्स प्ले करने शुरू कर दिये। अक्षे कुंट्रा की घर वालों ने बैंड बाजा वालों को अक्षे की मूवी के सॉंग्स ना बचाने का ओडर सुना डाला। अक्षे कुमार का अक्षे कुमार का वन्स अपॉन अ टाइम इन मुंबई दो बारा की प्रोड्यूसर एक्टा कपूर की साथ हुई कॉंट्रवैसी। रूमर है कि एक्टा है ना राज अक्षे कुमार से। विकज उन्हें फील हुआ कि अक्षे ने फिल्म को सही तरीके से प्रोमोट करने में कोई इंट्रेस नहीं दिखाया। और एक्टा ने ऐसी किसी भी बात से डिनाई किया। बट इंसाइडर्स की माने तो शी स्टिल अन्हापी विद अक्षे। नमबर एट पर हैं वो कॉंट्रवर्सी जिसमें अक्षे इतना भड़क गए थे कि वो एक-एक टाबलॉइड को सूतक करने के लिए तयार थे। हुआ यू के एक इंटनाशनल रियालिटी शो जीत कर जब शिल्पा शेटी बन गई यूके में एक स्टार। तो यूके के एक स्लीजी टैबलॉइड ने शिल्पा के पास्ट के बारे में काफी नमक मिर्श लगाकर कुछ आर्टिकल्स पॉब्लिश किये थे। जिसमें अक्षे और शिल्पा के पास रिलेशन्शिप्स को लेकर बहुत सारे इंटिमिट और एक्स्प्लिसिट मोमेंट्स का डिस्क्रिप्शन भी था। टैबलॉइड ने यहां तक दावा कर दिया कि ये सारी डीटेल्स उन्हें अक्षे ने प्रोवाइड कराई हैं। वाइल शिल्पा ने उस आर्टिकल के खिलाफ अपनाया डिग्निफाइड साइलेंस और सपोर्ट किया अक्षे को वहीं अक्षे गॉट सो आग बबूला एड दोस डीटेल्स कि वो उस टैबलॉइड को सू करने तक को तैयार थे। नमबर नाइन पर है अक्षे की किंग खान के साथ चैनाइ एक्सप्रेस वर्सेज वंस अपान अटाइम इन मुंबई दोबारा को लेकर हुई रीसेंट कॉंट्रवेसी। जब अक्षे एक रियालिटी शो में पहुँचे अपनी मूवी वंस अपान अटाइम इन मुंबई दोबारा प्रमोट करने तो वहाँ भी उन्हें एस आरके की ब्लोगबस्टर के सौंग सुनने को मिले।